क्रिकेट में रिकॉर्ड बनते हैं और टूटते हैं, कभी बल्लेबाज के तो कभी गेंदबाज के या फिर टीम के कुछ रिकॉर्ड। लेकिन कभी ये रिकॉर्ड आपका नाम करते हैं और कुछ ऐसे भी रिकॉर्ड होते हैं जो आपको शर्मसार करते हैं। जी हाँ, मैं बात करना चाहूंगा भारतीय टीम को लेकर एक अनूठा रिकॉर्ड जो बन गया है, दर्ज हो चुका है उनके नाम में एक ऐसा रिकॉर्ड जो पिछले 38 साल में इससे पहले नहीं हुआ था। इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है। इस साल कोई भी भारतीय वनडे में शतक नहीं लगा सका है। हाल ही में दोस्तों आपने देखी होगी भारत और श्रीलंका के बीच में 3 मैचों की ODI श्रृंखला। उस ODI श्रृंखला को श्रीलंका ने 2-0 से जीता, मगर अगर आप बल्लेबाजी की बात करें तो भारतीय टीम की तरफ से कोई भी बल्लेबाज शतक नहीं लगा सका। ऐसे में मात्र एक बल्लेबाज नजर आए, भारतीय कप्तान Rohit Sharma, जिन्होंने ODI में दूसरे मैच में 64 रनों की पारी खेली और वो रिकॉर्ड अब तक का इस साल का सबसे बड़ा स्कोर कार्ड है कप्तान Rohit Sharma के नाम। वैसे देखा जाए तो Virat Kohli से हम उम्मीद करते हैं, शुभमन गिल से भी उम्मीद करते हैं, लेकिन किसी भी बल्लेबाज ने इस सीरीज में शतक नहीं लगाया और ये एक अनूठा रिकॉर्ड भारतीय टीम के नाम से जुड़ गया। मैं आपको एक और वाकया बताना चाहूंगा। आपको याद होगा कभी शतकों का शतक का इंतजार करते थे आप भारतीय महान बल्लेबाज सचिन तेंदुलकर का, और वो उन्होंने कारनामा किया। Virat Kohli के आप पिछले साल का रिकॉर्ड देखें तो उन्होंने ODI में 50 शतक लगा दिए, यानी कि एक ऐसा वो नायाब काम किया है जो किसी भी वर्ल्ड के बल्लेबाज ने नहीं किया है और ना ही कोई उसके पीछे है। तो दोस्तों ऐसे में ही ये एक सवाल उठता है, क्या क्या ये भारतीय टीम का साल बहुत ही बुरा हाल वाला रहा? लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा, भले ही ये साल का आठवां महीना यानी अगस्त चल रहा है, लेकिन भारतीय टीम को अब इस साल ODI मैच नहीं खेलने होंगे, क्योंकि भारत का जो अगला दौरा है वो बांग्लादेश के साथ है, जिसके दौरान 2 टेस्ट मैचों की श्रृंखला खेली जाएगी। उसके बाद अगर आप देखें तो टेस्ट मैच की ही श्रृंखलाएं होंगी जो कि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के दौरान होगी। साउथ अफ्रीका के साथ T20 का मुकाबला है नवंबर में, और उसके बाद ऑस्ट्रेलिया के साथ 5 टेस्ट मैचों की श्रृंखला होनी है, जिसका नाम दिया गया है Border Gavaskar trophy. Champions trophy आने वाला है 2025 में पाकिस्तान में ये चैंपियंस ट्रॉफी खेली जाएगी। भारत के जाने के अभी भी कयास लगाए जा रहे हैं, लेकिन कोई आधिकारिक जानकारी नहीं आई है अब तक BCCI की तरफ से कि भारत चैंपियंस ट्रॉफी में खेलने जाएगा या नहीं जाएगा। लेकिन उससे पहले भारत को जो मात्र ODI मैच खेलने मिलेंगे, वो इंग्लैंड के खिलाफ खेलने मिलेंगे अगले साल 2025 जनवरी में। तो ऐसे में ये क्रिकेट प्रेमियों के लिए एक ऐसी सनसनी घटना है कि भारतीय बल्लेबाज जो शतकों के शतक के लिए जाने जाते हैं, आज किसी भी एक बल्लेबाज ने शतक नहीं लगाया। यह खैर अलग बात है कि वनडे में ज्यादा खेलने को नहीं मौका मिला है, लेकिन आपको याद होगा 2023 का वो साल जिसमें वर्ल्ड कप में तहलका मचाया भारतीय टीम ने, भारतीय बल्लेबाज ने, खासकर Virat Kohli ने, Rohit Sharma ने और साथ ही साथ केएल राहुल ने। फाइनल मुकाबला हुआ ऑस्ट्रेलिया के साथ, भले ही भारत हारा लेकिन दिल जीता इस टीम ने। ऐसे में देखने वाली बात है कि एक अनूठा रिकॉर्ड जो बना है, क्या ये 38 साल तक जो रिकॉर्ड अब तक नहीं बना था ये टूटेगा? ये देखने वाली बात होगी। आने वाले समय तक का इंतजार करना होगा और देखना होगा कि भारतीय बल्लेबाज कैसा कमबैक करते हैं। लेकिन 38 साल पहले जब ये हुआ था, उस दौरान मैं दोस्तों आपको बताना चाहूंगा, उस दौरान टीम के कैप्टन थे कप्तान मोहम्मद अजहरुद्दीन और उन्होंने 1985 में 85 रनों की पारी खेली थी। ऐसे में देखने वाली बात होगी कि अब जो ये दौर चल रहा है जिसमें T20 टेस्ट और फटाफट क्रिकेट की बात करें तो टी10 भी है, ऐसे में हम उम्मीद करते हैं कि भारत एक और नायाब सीरीज खेलकर अपनी टीम को बेहतर पोजीशन पे ले जाएगा और एक नहीं कई शतक देखने को मिलेंगे हमारे खिलाड़ियों से। कैसी लगी ये वीडियो दोस्तों हमें जरूर बताइएगा। इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारे बातों को आप जैसे अगर लाइक करते हैं तो हमारे साथ कमेंट भी कर सकते हैं और उस कमेंट के दौरान हम आपके साथ शेयर करेंगे, साझा करेंगे। धन्यवाद।